हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme Narzo 50i के बारे में और आज का हमारा टॉपिक है स्क्रीन टच प्रॉब्लम के बारे में। देखिए, अगर आप लोग को स्क्रीन टच में कोई प्रॉब्लम आ रहा है या फिर आप लोग के फ़ोन में टॉक बैक जो है वो ऑन हो चुका है और काफ़ी सारे लोगों का यही डाउट रहता है कि अगर टॉक बैक ऑन हो गया तो कैसे हम इसको बंद करेंगे, क्योंकि अगर वो ऑन हो गया तो आप लोग के फ़ोन में स्क्रीन टच ठीक तरीके से काम नहीं करता। जिसको समझता है वही उसको ऑफ़ कर सकता है, नहीं तो बाकी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको ये सब ऑफ़ करते नहीं आता। तो अगर आप लोग को इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप लोग इसको फिक्स करेंगे, सब हम आप लोग को इस वीडियो में बताने वाले। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना। ओके, तो सबसे पहले क्या करना है, आप लोग को यहाँ पे सेटिंग्स ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जाना है हमें एडिशनल सेटिंग्स में। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी का, इस पर हमने क्लिक कर देना है और यहाँ पे ऑप्शन हमें ढूंढ लेना है। यहाँ पे टॉक बैक का फर्स्ट में देखेंगे यूज़र में, इस पर हम क्लिक कर देते। तो देखिए यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे। अगर हमने इसको ऑन कर दिया तो क्या होगा कि ये वॉइस आते रहेगा इसमें और कौन सा क्या फीचर है वॉइस के माध्यम से आप लोग को ये बताते तो रहेगा। बट क्या होता है कि अगर आप लोग इस फीचर को ऑन कर देते हैं, अगर आप लोग ऑफ़ करते आता है तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर ऑफ़ करते नहीं आता तो आप लोग इसमें ही उलझ जाएंगे। तो जैसे अगर आप लोग इसको ऑन भी करें, ऑन करने के बाद आप लोगों को करना क्या पड़ेगा इस देखिए, ऑन करने के बाद जहाँ पे भी आप लोग को टच करना है वहाँ पे आप लोग एक बार टच ना करें, आप लोग को डबल टैप करना है। डबल टैप करने के बाद आप लोग इस ऑप्शन को जब भी ऑफ़ करने का रहेगा तो आप लोग को अपने फ़ोन को जो है जो भी ऑप्शन मिलता है उसको डबल टैप करना है। डबल टैप करने के बाद ही आप लोग के फ़ोन का स्क्रीन काम करेगा और आप लोग इस फीचर में आएंगे टॉक बैक में और आप लोग इसको बंद कर पाएंगे। तो यही तरीका है टॉक बैक बंद करने का, जिससे आप लोग स्क्रीन जो है काम नहीं करता। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.